चोरी का एक अजब्गजब मामला Во सामने आया है जहां चोर चौरी करने आता है और पूरी फजीयत हो जाती है दरब दररहां प्जार के कानपूर के नौ भस्ता हलाकीका है। यहां रहने वाले इंद्रुकुमार की पत्नी का शे सितम्बर को देंद हो गया था। इंद्रुकुमार पत्नी के अंतिम संस्कार के लिए अपने गाव चले गए थे और घर को लॉक करके चावी पोडोस में रहने वाले रिष्टेदार रामजी तिवारी को दे गए थे नोबस्ता के ही रहने वाले तीपक शुकला ने अपने साथी सोनु पांडे और सोनल दिवारी के साथ मिलकर इंद्रुकुमार के घर में चोरी करने का प्लैन बनाते हैं और मौका पाकर ये गैंग घर में घुज जाता है गैंग में शामिल युवक ने अपने साथियों से कहता है कि तुम लोग चोरी करो तब तब मैं अराम कर लेता हूँ वहाँ घर में सोता ही रह गया और उसके साथी कीमती सामन लेकर घर से फरार हो गये सुबह होने पर जब माकान मालिक ने चोर को कमरे में सोता पाया तो उसे पुलिस के हवाले कर दिया पुलिस ने दोनों चोरों को गिरफतार किया है और एक चोर की तलाश में पुलिस जुटी है मामले में आगे की कारवाई की जा रही है नमस्ता द्वारा विजय कुमार किवारी नामा के वैट्टी को जो चोरी के अभ्योग में वानशित थे उन्टो की रफ्तार पर जेल पूस दिया गया है